नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, जहां पे मैं किताबों से संबंधित वीडियोस बनाती हूं। तो यदि आपकी किताबों में रुचि है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आज के वीडियो में मैं दिव्य प्रकाश दुबे द्वारा लिखित अक्टूबर जंक्शन की समीक्षा करने जा रही हूं। अक्टूबर जंक्शन कहानी है दो लोगों की, सुदीप और चित्रा। सुदीप एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर है जिसका स्टार्टअप बुक माई ट्रिप बेहद सफल हो गया है। वहीं चित्रा एक संघर्षरत लेखिका है जो अपनी पहली किताब प्रकाशित करने के लिए कोशिश कर रही है। बनारस में स्थित अस्सी घाट के पिजेरिया पर दोनों क्या मिले, मानो बनारस को एक नई कहानी मिल गई। नींव रखी गई एक खूबसूरत रिश्ते की जिसे कभी कोई नाम नहीं दिया गया। बस जो था वो था बिना शर्त के और शाश्वत प्रेम, और थी दस अक्टूबर की तारीख। दस बरस में घटित थी चित्रा और सुदीप की कहानी। दो लोग जो साल में सिर्फ एक दिन मिलते हैं, दस अक्टूबर को, जहां वे दुनिया को भूलकर कुछ पल एक दूसरे के साथ बिताते हैं। अपनी व्यस्त जिंदगियों और हताशा भरे दिनों को पीछे छोड़कर दोनों समय निकालकर एक दूसरे से दस अक्टूबर को मिलते हैं। कितना अजीब है ना, किसी एक के लिए एक दिन समर्पित कर देना, और कितना खास भी। और उससे भी अधिक सुंदर है किसी ऐसे को पा लेना जिसके साथ आप सब कुछ साझा कर सकते हैं, जिसके साथ आप हंस सकते हैं, जिसके साथ आप रो सकते हैं और जिसके साथ आप खामोशी में भी सहज हैं। इन दस वर्षों में चित्रा अपनी लिखी किताबों की पॉपुलैरिटी की वजह से काफ़ी प्रसिद्ध हो गई है। अब वह हर लिटरेचर फेस्टिवल की शान है। हर रविवार को उसका लेख अखबार में छपता है। बड़े से बड़े कॉलेज और पार्टियों में उसके आने से ही रौनक होती है। दूसरी तरफ सुदीप को अपने स्टार्टअप में काफ़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ा है, लेकिन अगर कुछ नहीं बदला है तो वह है उनका खूबसूरत रिश्ता। सुदीप और चित्रा कोई टिपिकल हीरो हीरोइन नहीं है। ये किरदार आपके और हमारे जैसे ही हैं। ये लोग परफेक्ट नहीं हैं, और हाँ, ये कोई टिपिकल लव स्टोरी भी नहीं है। इनकी कहानी आपके और हमारे जैसी नहीं है। ये कहानी कुछ हटके है, लेकिन फिर भी ये कहानी दिल को छूती है। एक प्रेम के धागे में पिरोई गई कहानी है अक्टूबर जंक्शन, जो कि पाठकों की रुचि शुरू से अंत तक बनाए रखती है। यह किताब जीवन के बेहतरीन पहलुओं पर प्रकाश डालते हुए आपके सामने प्रेम का एक नया स्वरूप प्रस्तुत करती है। कभी कभी जब आप प्यार को एक रिश्ते में बांध देते हैं तो आप उसकी अहमियत खो देते हैं। फिर आज़ादी और पर्सनल स्पेस कहीं बचती ही नहीं। रिश्तों की जटिलताओं को समझने में यह किताब आपको थोड़ा और परिपक्व बनाएगी। दिव्य प्रकाश दुबे ने अपनी कलम की जादूगरी से पाठकों को प्रेम की एक अलग ही दुनिया से रूबरू करवाया है। फिल्मी प्रेम से अलग उन्होंने पाठकों का परिचय करवाया उस प्रेम से जिसे जताया नहीं जाता, केवल महसूस किया जाता है। जिस अंदाज में उन्होंने कहानी को लिखा है वह तारीफ के काबिल है। चित्रा और सुदीप के बनारस में बिताए हुए वो पल, छोटी छोटी बातों में छुपी उनकी भावनाओं को समझने का आनंद ही कुछ अलग था।
किताब के शुरुआत में एक प्रस्तावना है और अंत में भी। यह एक नया और गजब का प्रयोग है। किताब की भाषा सहज और सरल है। कहीं भी मुश्किल शब्दों का प्रयोग न होने के कारण कोई भी इस किताब के साथ आसानी से जुड़ सकता है। अक्टूबर जंक्शन एक ऐसी कहानी है जिसका असर आपके दिल और दिमाग पर धीरे धीरे होता है। किताब के शुरुआती कुछ पन्ने प्रभावित नहीं करते, लेकिन यदि आप धैर्य के साथ इस किताब को पढ़ते रहते हैं तो ये किताब आपको निराश नहीं करेगी। सबसे अच्छी बात यह है कि एक छोटी किताब है और आप इसे आसानी से एक दिन में पढ़ सकते हैं। यदि आपको नई हिंदी लुभाती है और परिपक्व कहानियाँ पसंद हैं तो यह किताब आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए। तो यह थी अक्टूबर जंक्शन की मेरी समीक्षा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जल्दी एक नए वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।